Hello everyone, welcome to my channel Maths Rasta आज का जो टॉपिक है वो Class 8 का है Lesson A, Algebraic Expressions and Identities Exercise 9.3 का Question No. 3 है हम मिलकर read करते हैं और समझ लेते हैं कि Question में क्या दिया है Find the product हमें product करना है, कुछ terms हमारे पास है इन terms को हमें multiply करना है और answer निकालना है तो अगर आप देखते हैं, तो कुछ variables हैं, कुछ numbers हैं इसके अंदर तो पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम इन sub terms को break करेंगे तो सबसे पहली term जो है हमारी A square है, सबके बीचे इन 2 का sign है Then 2 multiply A to the power 22, multiply 4, multiply A to the power 26 तो अगर आप देखेंगे, तो पूरे में multiplication का sign लगा हुआ है, तो हमें क्या करना होगा, numbers के साथ number का multiplication करना होगा, और variables जितने भी होंगे, तो वो variables एक तरफ रहेंगे तो हम लिखेंगे 2 multiply 4, जितना यह है, A square, multiply A to the power 22, multiply A to the power 26 तो देखें, numbers एक तरफ हो गए हैं, और variables एक तरफ हो गए हैं, उससे क्या होगा, number multiply करने से हमें एक number मिल जाएगा और हमारे पास 2 or 4, eliminate हो जाएगे, हट जाएगे, उसका answer 8 आजाएगा then variables होंगे, तो variables solve करने के लिए क्या होता है, अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर base, same है यहाँ पर भी A है, यहाँ पर भी A है, और यहाँ पर भी A है तो जब भी ऐसा होता है तो हमें क्या करना होता है? Base number इतनी बार लिखने के बजाए हम क्या करते हैं? उसे एक ही बार लिखते हैं और जितने भी उनके degree या power होते हैं उनको हमें add करना होता है. उसे सबसे एक formula है because a raised to m multiply a raised to n that is equal to a raised to m plus n. मतलब यह जो powers रहते हैं यह सारे add हो जाते हैं जब base उनका same हो देखें यह base सारे same हैं तो base जब same होते हैं तो जो powers रहते हैं वो add हो जाएंगे. तो हम यह multiply करते हैं 2 forza a multiply यह एक ही बार लिखेंगे 2, 22 और 26 में आपको addition का sign लगाना होगा. ठीक है final answer में आएगा 8a to the power 50 यह हमारा final answer आएगा जब हम इने multiply करते हैं तो यह मेरा पूरा explanation था आप इसे देखिएगा आपको अच्छा लगता है समझ में आता है तो please like करिए, subscribe करिए मेरी channel को, thanks for watching match रास्ता, bye bye, take care.